नमस्कार। जैसा कि मैंने उस दिन वादा किया था कि स्वर्गीय रामधारी सिंह दिनकर जी की जन्म तिथि पर मैं आपके समक्ष उनकी दो रचनाएँ प्रस्तुत करूँगा। आज उनकी रचनाएँ मैं आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ एक श्रद्धांजलि के रूप में, एक तर्पण के रूप में। एक उनकी बहुत प्रसिद्ध कविता है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। सदियों की ठंडी बुझी राग सुगबुगा उठी। सदियों की ठंडी बुझी राग सुगबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। जनता? हाँ, मिट्टी की अबोध मूर्तें वही, जाड़े पाले की कसक सदा सहने वाली, जब अंग अंग में लगे सांप हो चूस रहे, तब भी न कभी मुँह खोल दर्द कहने वाली। जनता? हाँ, लंबी बड़ी जीभ की वही कसम, जनता सचमुच ही बड़ी वेदना सहती है, सो ठीक, मगर आखिर इस पर जनमत क्या है? यह प्रश्न गूढ़ जनता इस पर क्या कहती है? मानो जनता ही फूल जिसे एहसास नहीं, जब चाहो तभी उतार सजा लो दोनों में, अथवा कोई दुधमुही जिसे बहलाने के जंतर मंतर सीमित हो चार खिलौनों में। लेकिन होता भूडोल, लेकिन होता भूडोल बवंडर उठते हैं, जनता जब को, कोपाकुल हो भ्रकुटी चढ़ाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाद सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। हुंकारों से महलों की नींव उखड़ जाती, सांसों के बल से ताज हवा में उड़ता है। जनता की रोके राह समय में ताव कहाँ, वो जिधर चाहती काल उधर ही मुड़ता है। अब दो शताब्दियों सहस्त्राब्द का अंधकार, बीता गवाक्ष अंबर के दहके जाते हैं। ये और नहीं कोई जनता के स्वप्न अजय, चीरते तिमिर का वक्ष उमड़ते जाते हैं। सबसे विराट जनतंत्र जगत का पहुँचा, तैंतीस कोटि सिंहासन तय करो, तैंतीस कोटि हित सिंहासन तय करो। अभिषेक आज राजा का नहीं प्रजा का है, तैंतीस कोटि जनता के सिर पर मुकुट धरो। आरती लिए तू किसे ढूंढता है मूर्ख, आरती लिए तू किसे ढूंढता है मूरख, मंदिरों राजा प्रसादों में तहखानों में। देवता कहीं सड़क पर मिट्टी तोड़ रहे, देवता मिलेंगे खेतों में खलिहानों में। फावड़े और हल राजदंड बनने को हैं, फावड़े और हल राजदंड बनने को हैं। धूसरता सोने से श्रृंगार सजाती है। दो राह समय के रथ का घर घर नाथ सुनो, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, और सिंहासन खाली करो कि जनता आती है।